Hi everyone, welcome back. तो इस लेक्चर में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से हाइड्रोजन हलाइड्स की एडिशन होती है एल्कीन्स पर, ठीक है। साथ ही हम इसमें markovnikov rule को भी बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। तो देखो, पहली बात कि जो हाइड्रोजन हलाइड्स है उनकी होती है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। तो कौन सी रिएक्शन देते हैं ये? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है डबल बॉन्ड पे और वो ऐड हो जाता है, ठीक है। तो क्या होता है इसमें, हाइड्रोजन हलाइड्स जो है, जिसे हम एच एक्स से भी लिखते हैं, एक्स यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है हलोजन्स को, ठीक है। तो एच एक्स हाइड्रोजन हलाइड है, उसका एडिशन कैसे करवाना है वो आपको यहाँ पर रिएक्शन में समझ आ जाएगा। पहले हम देखते हैं addition of H B R to symmetrical alkene. एक हम सिमेट्रिकल एल्कीन लेते हैं। सिमेट्रिकल एल्कीन कौन सी होती है? जिसमें डबल बॉन्ड के अक्रॉस, जिसमें डबल बॉन्ड के अक्रॉस क्या हो, सेम तरह के ग्रुप्स लगे हो, ठीक है। जैसे ये आपका सिस्टम है डबल बॉन्ड का, ठीक है, डबल बॉन्ड वाला है, तो इसके दोनों साइड में क्या लगा है, दोनों साइड पर सी एच थ्री लगे हैं। तो ये क्या है, ये है सिमेट्रिकल एल्कीन, ठीक है। तो ये एक सिमेट्रिकल एल्कीन है। जब इसमें आप एच बी आर का एडिशन करवाते हो, hydrogen bromide one of hydrogen halide है, तो क्या होता है, तो यहाँ पर एक पोर्शन है H positive, दूसरा है बी आर नेगेटिव। अब यहाँ पर सिमेट्रिकल एल्कीन है, तो चाहे आप हाइड्रोजन यहाँ लगाओ चाहे यहाँ पर लगाओ, तो आपको जो प्रोडक्ट मिलने वाला है वो सेम है, because यहाँ पर सिमेट्रिकल एल्कीन्स है, तो यहाँ पर दिक्कत वाली बात नहीं है कि हाइड्रोजन कहाँ लगाए और ब्रोमाइड कहाँ लगाए, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोडक्ट आ जाता है सी एच थ्री, मान लो यहाँ पर हाइड्रोजन लगा देते हैं तो सी एच टू आ जाएगा, डबल का हो जाता है सिंगल बॉन्ड, और साथ में सी एच और यहाँ पर सी एच थ्री और यहाँ पर लग जाता है ब्रोमीन, ठीक है। अगर ये ब्रोमीन यहाँ पर भी लगता, हाइड्रोजन यहाँ लगता, तब भी सेम था, क्योंकि यहाँ से भी फर्स्ट एंड सेकंड पोजीशन है और यहाँ से भी फर्स्ट एंड सेकंड पोजीशन है। तो जब आप सिमेट्रिकल एल्कीन्स में डील करते हो वहाँ कोई दिक्कत नहीं होती, कहीं पर भी आप एच पॉजिटिव ऐड कर दो, कहीं पर भी बी आर नेगेटिव लगा दो, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं अनसिमेट्रिकल एल्कीन्स की, अनसिमेट्रिकल एल्कीन्स कौन सी होती है, जिनके डबल बॉन्ड वाले यूनिट के दोनों साइड पे अलग तरह के ग्रुप्स लगे हो, ठीक है, वो होती है अनसिमेट्रिकल एल्कीन, जिनमें सिमेट्री नहीं होती है। उसमें एडिशन कैसे करवाना है, उसके लिए आता है markovnikov rule. और जो ये हमने एडिशन करवाया है उसका मैं आपको ऑर्डर भी बता दूं कि जो ये हलाइड्स होते हैं, जैसे ये एच आई हो गया, हाइड्रोजन आयोडाइड हो गया, ये सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा, इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा है। फिर आता है एच बी आर और सबसे कम रिएक्टिव होता है यहाँ पर एच सी एल। और जो हाइड्रोजन फ्लोराइड है उसको हम यहाँ पर नहीं पढ़ते, क्योंकि पीछे भी मैंने आपको बताया है कि उसकी जो रिएक्शन होती है वो एक्सप्लोसिव होती है, इसीलिए एच एफ की हम जो एडिशन रिएक्शंस है उसको हम स्टडी नहीं करते, वो कोई भी यूज़ की नहीं है, ज़्यादातर वो क्या है, एक्सप्लोसिव है, इसीलिए ज़्यादातर वो यूज़ में हमारे नहीं है, वहाँ से क्या ही आप निकाल पाओगे, क्या ही स्टडी कर पाओगे, ठीक है।
तो इसीलिए यहाँ पर लिस्ट में हम एच एफ को नहीं लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव एच आई होता है और इसका रीज़न क्या है, एच आई क्यों सबसे ज़्यादा यहाँ पर रिएक्टिव है, क्योंकि अगर आप देखोगे आयोडीन का जो साइज़ है वो क्या है, सब में से, सभी हेलोजन में से सबसे बड़ा होता है आयोडाइड, ठीक है, आयोडीन होता है। तो इसका क्या है, साइज़ बड़ा है, तो ये जो लेंथ है वो क्या है, वो भी लॉन्ग है। जो ये बॉन्ड लेंथ है यहाँ पर वो सब में से यहाँ पर एच आई में बॉन्ड लेंथ सबसे ज़्यादा है, जिसकी वजह से इसका जो बॉन्ड एनर्जी है, एच आई बॉन्ड की अगर हम बॉन्ड एनर्जी देखें वो सबसे ज़्यादा लोएस्ट है। बॉन्ड एनर्जी का मतलब होता है, बॉन्ड एनर्जी किसी की लोएस्ट है इसका मतलब उसको तोड़ना बहुत आसान है, मतलब कम अमाउंट ऑफ एनर्जी देने पर भी ये टूट जाएगा, ठीक है। बॉन्ड एनर्जी लो है तो लो एनर्जी देने पे भी ये टूट जाएगा। बॉन्ड एनर्जी मतलब कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी एक पर्टिकुलर बॉन्ड को तोड़ने के लिए। तो एच आई की बॉन्ड एनर्जी क्या होती है, लोएस्ट होती है इन तीनों में से, और साथ में इसका जो बॉन्ड है वो लॉन्गेस्ट है, इसी वजह से इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी समझ आ गया, एच आई सबसे रिएक्टिव होगा electrophilic addition reaction of alkenes के लिए और एच सी एल सबसे कम होगा, ठीक है। अब यहाँ पर वापस आते हैं मार्कोनिकॉव रूल में। तो देखो markovnikov rule कैसे आपको सम, समझना है। तो देखो हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर ये चीज़ देखनी है कि जब भी यहाँ पर अनसिमेट्रिकल एल्कीन आता है, अनसिमेट्रिकल एल्कीन कौन सा हो गया, जैसे यहाँ पर अनसिमेट्रिकल एल्कीन ले लेते हैं प्रोपीन, ठीक है, यहाँ पर हम लेंगे प्रोपीन, ओके। तो प्रोपीन हम ले लेते हैं C H three single bond C H double bond C H two, this is propene. अब देखो डबल बॉन्ड वाला जो यूनिट है उसके साथ अनसिमेट्री है क्योंकि एक साइड पे सी एच थ्री ग्रुप है और दूसरी साइड पे हाइड्रोजन है, तो ये क्या है, one of the unsymmetrical alkene है, ठीक है। इसमें जब हम एच बी आर की एडिशन करवाएंगे तो देखो तो प्रॉब्लम हो जाएगी कि हाइड्रोजन को अब कहाँ ले जाए, हाइड्रोजन को यहाँ ऐड करें या फिर यहाँ ऐड करें। देखो सिमेट्रिकल एल्कीन में तो कहीं पर भी आप ऐड करोगे तो सेम ही आपको प्रोडक्ट मिलना है क्योंकि वो सिमेट्रिकल एल्कीन है, लेकिन अनसिमेट्रिकल एल्कीन्स में दिक्कत हो जाती है, पोजीशन चेंज हो जाएगा, नॉमेनक्लेचर चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दिक्कत ये है कि इस हाइड्रोजन को यहाँ ले जाए या फिर इस हाइड्रोजन को यहाँ ले जाए। तो इसी, इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक रूल आया, उसको कहते हैं मार्कोनिकॉव रूल। तो ये मार्कोनिकॉव रूल कहाँ लगता है, जब हम एल्कीन्स में एडिशन करवाते हैं हाइड्रोजन हलाइड्स का, तो वहाँ पर हम मार्कोनिकॉव रूल क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। तो ये रूल दिया गया, बहुत सारी रिएक्शन को स्टडी किया गया। जो मार्कोनिकॉव थे उन्होंने क्या किया, रशियन वो केमिस्ट थे, तो उन्होंने क्या करा, इस तरह की बहुत सारी रिएक्शंस को स्टडी किया और एक जर्नलाइजेशन लाई कि ऐसा, ऐसी रिएक्शंस में अनसिमेट्रिकल एल्कीन्स में क्या होगा, जो positive part of the adding molecule है, ठीक है। देखो जैसे एडिंग मॉलिक्यूल यहाँ पर क्या है, एडिंग मॉलिक्यूल देखो यहाँ पर है, अगर यहाँ पर H X is the adding molecule जिसको ऐड होना है एल्कीन पे, ठीक है, H X is the adding molecule, तो क्या होगा, इसका एक पॉजिटिव पार्ट भी होगा और नेगेटिव भी होगा। तो ये एच पॉजिटिव पॉजिटिव पार्ट है, एक्स नेगेटिव नेगेटिव पार्ट है, ठीक है। तो जो पॉजिटिव पार्ट है वो कहाँ जाएगा, पॉजिटिव पार्ट जाएगा, पॉजिटिव पार्ट जाएगा उस कार्बन पे। कौन सा कार्बन, डबली बॉन्डेड कार्बन, क्योंकि जो एडिशन है वो अक्रॉस डबल बॉन्ड आप करवा रहे हो ना, तो ये दोनों ही पिक्चर में आएंगे, बाकी के कार्बन्स नहीं दे, देखने हैं आपको, ठीक है। एडिशन आपको कहाँ करवानी है, अक्रॉस द डबल बॉन्ड करवानी है, तो जो एडिशन होनी है उसके लिए भी तो दोनों कार्बन को ही देखो। अब क्या आपको देखना है कि positive part of the adding molecule उस कार्बन पे, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा जिसके मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स जिस पर लगे हैं, ठीक है। वो doubly bonded carbon, doubly bonded carbon short में लिख रही हूँ, डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा हैविंग मोर हाइड्रोजन्स, जिसके पास मोर हाइड्रोजन्स है वहां पर पॉजिटिव पार्ट जाएगा, ठीक है। और negative part of the adding molecule, जैसे यहाँ पर एक्स नेगेटिव है वो कहाँ जाएगा, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा। ये डीबीसी में इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि बाकी भी, जैसे यहाँ मान लो सी एच थ्री है तो इस पे ऐड मत करवा देना, करवाना कहाँ है, उन्हीं कार्बन्स पे करवाना है जो डबल बॉन्ड वाले हैं कार्बन्स, ठीक है। तो उनको कहते हैं डबली बॉन्डेड कार्बन। ये दोनों क्या है, डबली बॉन्डेड कार्बन। तो नेगेटिव पार्ट उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा जिसके पास लेस हाइड्रोजन्स प्रेजेंट है, ठीक है। ये होता है आपका Markovnikov rule, very simple. तो यहाँ पर जनरली जो हम रिएक्शन करवा रहे हैं वो तो हाइड्रोजन हलाइड्स की है, तो यहाँ पर क्या है, H positive हमारा पॉजिटिव पार्ट है, तो H positive कहाँ जाएगा, जहाँ मोर हाइड्रोजन्स है, ठीक है। तो हाइड्रोजन हलाइड्स के केस में बहुत ईजी हो जाता है लिखना, ठीक है। तो पहले यहाँ पर देख लो वही चीज़ है कि positive part of the adding molecule, जो मॉलिक्यूल ऐड हो रहा है उसका पॉजिटिव, उसका पॉजिटिव पार्ट जाता है उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जिसके पास more number of hydrogens present है, ठीक है। और उसी का नेगेटिव पार्ट जाता है उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जहां पर less number of hydrogens present है, ठीक है। फॉर एच एक्स, अगर हम एच एक्स ले, H X is the adding molecule, adding molecule, अगर ये एडिंग मॉलिक्यूल है जिसका एडिशन होना है अक्रॉस द डबल बॉन्ड, तो क्या होगा यहाँ पर जो H positive है, जो H positive है, पॉजिटिव पार्ट है, वो कहाँ जाएगा, जहाँ पर more, more number of hydrogens है, ठीक है। और X negative, negative part कहाँ जाता है, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जहाँ पर लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स है, ठीक है। अब ये कौन से कार्बन है, ये सिर्फ और सिर्फ कौन से है, डबली बॉन्डेड कार्बन, बाकी के कार्बन्स नहीं देखने, जैसे यहाँ पर है। अब देखो, अब ये रूल आपको समझ आ गया, जब भी आपको markovnikov rule आ जाए तो आपने सीधे ये देखना है जो एडिंग मॉलिक्यूल है उसका पॉजिटिव पार्ट जाता है उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जिसमें मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स है। अगर हम हाइड्रोजन हैलाइड की बात करें और भी इसको सिंपल बना दें markovnikov rule को, सिर्फ और सिर्फ एक लाइन लर्न करो, ठीक है, बाकी ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक लाइन आपको लर्न करनी है कि मार्कोनिकॉव रूल में कि जो हाइड्रोजन होता है वो ज़्यादा हाइड्रोजन के पास जाता है। क्या कहा मैंने? मार्कोनिकॉव रूल में जो हाइड्रोजन है वो मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन के पास जाता है, मतलब वो वाला कार्बन, वो डबली बॉन्डेड कार्बन जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन किसके पास जाएगा? जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन है। सिर्फ इतना याद रखना, दूसरा पार्ट आप नेगेटिव पार्ट आपको समझ आ जाएगा जहाँ पर लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, ठीक है। तो क्या कहा मैंने, मार्कोनिकॉव रूल में क्या करना है, हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा जिसके पास more number of hydrogen present है। तो इसका प्रोडक्ट, मेजर प्रोडक्ट कौन सा बनना है, हाइड्रोजन जाएगा जिसपे मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, मतलब किस पे है, देखो डबली बॉन्डेड कार्बन कौन से, एक ये वाला कार्बन है, ये वाला कार्बन है, जिनके इधर उधर जो डबल बॉन्ड के इधर उधर है, ठीक है। तो इन दोनों में से किस पे हाइड्रोजन जाएगा, जिसके पास मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, तो ये हाइड्रोजन यहाँ पर लगेगा। तो देखो कितना सिंपल है ये रूल, ठीक है। और बाकी इसका मैं मैकेनिज्म से आपको बताती हूँ, फिर आपको ज़्यादा समझ में आएगा। और अगर आपको पूछ ले कि हाइड्रोजन हैलाइड्स की ये वाली एच बी आर की एडिशन हम करवा रहे हैं, यहाँ पर अभी कोई कंडीशंस नहीं है, ठीक है। कंडीशंस की भी हम बात करेंगे कि क्या होता है जब परऑक्साइड आ जाता है। तो यहाँ पर फिलहाल क्या है, कोई ऐस, ऐसी कंडीशन नहीं है। तो क्या करना है, सिंपली मार्कोनिकॉव रूल लगाना है। हाइड्रोजन कहाँ जाता है, जहाँ पर more number of hydrogens present है, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा। और इसकी जो मैकेनिज्म है वो है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन से ये मैकेनिज्म होती है। अब मैकेनिज्म भी देखते हैं। फर्स्ट स्टेप ये था। अब क्या होता है, यहाँ पर H positive ने ऐड होना है। अब जो H positive का एडिशन है वो दो तरह से है। पहला क्या है, H positive कैसे होगा, अब ये देखो यहाँ पर साथ ही में क्या हो रहा है, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जाएगी, ठीक है। फर्स्ट केस मान लेते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पर जाती है, ये फर्स्ट केस मान लेते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट है और ये वाला आपका सेकंड पार्ट है, ठीक है। ये वाली लाइन सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में है जब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ जा रही है, इसके पास जा रही है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो H positive कहाँ जाएगा, तो H positive negative के पास जाएगा। तो क्या बन जाएगा यहाँ पर प्रोडक्ट, ये बन जाएगा C H three single bond, यहाँ पर हो जाएगा कार्बन पे हाइड्रोजन आ गया, सी एच पहले से था, डबल का सिंगल हो जाएगा और सी एच टू आ जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जब यहाँ से यहाँ गई है तो इस पे नेगेटिव आया तो इस पे तो पॉजिटिव आएगा ना, तो ये ही पॉजिटिव हम यहाँ बना देंगे, ठीक है। तो ये बन गया पहला हमारा कार्बोकेटाइन, ओके। अब सेकंड केस में क्या होता है, सेकंड केस में हम ले लेते हैं कि ये जो बॉन्ड है वो इस पे अपनी पूरी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देता है, ये हम सेकंड केस बनाते हैं। अब इस सेकंड केस में क्या होगा, यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री, ये आ जाएगा सी एच सिंगल बॉन्ड और साथ में आ जाता है यहाँ पर सी एच थ्री, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन कहाँ लगा, जहाँ पर इसके पास मोर नंबर, जहाँ पर क्या था, नेगेटिव पार्ट था, वहीं पर H positive जाएगा। तो सेकंड केस में H positive यहाँ लगा और यहाँ पर आ जाता है प्लस। तो ये आपको समझ आ रहा है कार्बोकेटाइन कैसे बन रहा है। कार्बोकेटाइन क्या होता है, जिसमें कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। दो तरह के कार्बोकेटाइन आपके पास है। अब यहाँ पर गौर से देखो, ये कौन सा, कौन से डिग्री वाला कार्बोकेटाइन है, ये है वन डिग्री कार्बोकेटाइन, वन डिग्री कार्बोकेटाइन, ठीक है, वन डिग्री कार्बोकेटाइन। और ये कौन सा है, वन डिग्री क्यों है, क्योंकि ये जो कार्बन जिस पे पॉजिटिव है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच्ड है। So this is one degree carbocation. और यहाँ पर क्या है, ये वाला कार्बन दो कार्बन से अटैच्ड है, सो this is two degree. तो ये कौन सा है, टू डिग्री कार्बोकेटाइन है, ठीक है। और हमने क्या करा है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइंस में कि two degree is more stable than one degree carbocation, ठीक है, और थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। तो यहाँ पर क्या है, जो टू डिग्री कार्बोकेटाइन है, ये वाला जो कार्बोकेटाइन है ये क्या है, स्टेबल है, तो ये है मोर स्टेबल, तो ये है मोर स्टेबल। इसका मतलब जो कार्बोकेटाइन है वो मेन आपका ये रहेगा टू डिग्री कार्बोकेटाइन। तो जो प्रोडक्ट बनना है वो भी नेक्स्ट स्टेप में इसी को लेकर हम चलेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में जो ब्रोमाइड ऐड होना है वो इसमें ऐड होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप आ जाता है C H three, C H three, C H और यहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है, और आ जाएगा यहाँ पर सी एच थ्री। अब इसमें जो ब्रोमाइड है वो कैसे ऐड हो रहा है, जो ब्रोमाइड है वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है, इस पोजीशन पे। अब ये ही वाला कार्बोकेटाइन क्यों लिया है, हम यहाँ से ये वाला कार्बोकेटाइन उठाते हैं क्योंकि ये मोर स्टेबल है, टू डिग्री कार्बोकेटाइन है, ठीक है। ये क्या है, ये लेस स्टेबल है। तो मेजर जो प्रोडक्ट बनेगा वो इसी कार्बोकेटाइन से बनने वाला है। तो ब्रोमाइड बीच में लग गया तो ये आ जाता है C H three, C H, now C H three यहाँ पर, और नीचे आ जाता है बी आर, ठीक है। तो ये बनता है आपका मेजर प्रोडक्ट। ये क्या है आपका मेजर प्रोडक्ट, ठीक है। और ये मेजर प्रोडक्ट पर हम किस तरह से पहुँचे हैं, हम पहुँचे हैं मार्कोनिकॉव रूल से। तो ये तो मैकेनिज्म, मैकेनिज्म है जिस चीज़ से आपको ये समझ आता है कि कैसे मार्कोनिकॉव रूल काम करता है। तो एक्चुअली हमने क्या किया, जो टू डिग्री कार्बोकेटाइन था उसी से हमने अपना मेजर प्रोडक्ट बनाया है, because two degree carbocations are more stable, ठीक है। तो स्टेबिलिटी की बात है, जो चीज़ स्टेबल होगी वही आगे जाके मेजर प्रोडक्ट देगी, ठीक है। इससे भी आपको प्रोडक्ट मिलेगी कि यहाँ पर आप ब्रोमीन लगा सकते हो लेकिन वो माइनर प्रोडक्ट होगा, ठीक है। मेजर प्रोडक्ट आपका यही वाला होगा। तो ये दोनों केसेस हमने कर लिए। तो in short Markovnikov rule में आपको क्या बात याद रखनी है, क्या चीज़ आपको समझनी है मार्कोनिकॉव रूल में, कि hydrogen goes to more hydrogens, कौन से? डबली बॉन्डेड कार्बन ही देखना है, हर कोई मत देखना, क्योंकि यहाँ पर देखो जो हाइड्रोजन था, अब देखो अब ये तो मैकेनिज्म से मैंने कार्बोकैटायन से बताया, अगर हम इसको डायरेक्ट ही करें, डायरेक्ट भी आप कैसे कर सकते हो, जैसे ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन कहाँ पर जाना था, मोर हाइड्रोजन्स पे, वो वाला डबली बॉन्डेड कार्बन जिसके पास more number of hydrogens present है। पहले तो फोकस करो डबली बॉन्डेड कार्बन, क्या फोकस करना है, किस पे फोकस करना है, पहले आपको आपको फोकस करना है डबली बॉन्डेड कार्बन पे, डीबीसी पे। तो डबली बॉन्डेड कार्बन्स कौन से हैं, ये दोनों हैं जो डबल बॉन्ड के इधर उधर है, ठीक है। तो इन दोनों में से कहाँ लगेगा, अब इस तीसरे को मत देखना कि मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स बोला था मैम ने, तो हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, नहीं, आपको क्या देखना है, डबली बॉन्डेड कार्बन्स, तो कौन से है, ये दो है। अब इन दोनों में से देखो किसके पास मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, ऑब्वियसली इसके पास टू है, इसके पास वन है, तो ये हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, उस कार्बन के पास जिसमें मोर हाइड्रोजन है। जो हाइड्रोजन है वो अपनी तरह ही हाइड्रोजन्स के पास जाएगा, जहाँ पर हाइड्रोजन ज़्यादा है वहाँ पर ये कंफर्टेबल फील करेगा और उन्हीं के पास जाएगा। तो मेजर प्रोडक्ट क्या होगा, ये हाइड्रोजन यहाँ पर लगे, तो देखो मेजर प्रोडक्ट में कहाँ है, यहाँ पर सी एच थ्री है, ठीक है। और दूसरा पार्ट कहाँ लगेगा, दूसरे कार्बन पे लग जाएगा। तो आप हाइड्रोजन से भी ये चीज़ें समझ सकते हो, इजी हो जाएगा। मार्कोनिकॉव रूल में क्या है, हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, जहाँ पर ज़्यादा हाइड्रोजन है, ठीक है, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा जिसके पास मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। सिर्फ इस चीज़ को, सिर्फ इस वाली लाइन को ध्यान में रखो, मार्कोनिकॉव रूल भी समझ आ जाएगा और एंटी मार्कोनिकॉव रूल भी आपको एकदम से समझ आ जाएगा सिर्फ एक लाइन से, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम समझेंगे कि एंटी मार्कोनिकॉव रूल क्या होता है और पर ऑक्साइड इफेक्ट क्या होता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, सी या।